Hello everyone and welcome to my channel Maths hi Maths. Exam over and fun time has begun, है ना? तो सारे बच्चे मस्ती के मूड में हैं, कोई पढ़ना नहीं चाहता है और सब सोच रहे हैं आज नहीं बेटा कल से, आज नहीं कल, आज नहीं कल। तो ठीक है, अंडरस्टूड, दो मूवीज देखिए, कुछ नेटफ्लिक्स करिए, कुछ बिंज वॉचिंग करिए, लेकिन उसके साथ साथ आपको Maths पढ़ने के लिए तो टाइम निकालना ही पड़ेगा, क्योंकि Maths जो है it is all about practice. अब मैं आपको देने वाली हूँ सिर्फ और सिर्फ एक ट्रिक जो कि आपकी Maths प्रैक्टिस करने की परिभाषा ही बदल देगी। सपोज करिए कि आप चैप्टर सेवन या एट फिनिश कर चुके हो, पेपर ऑलरेडी दे चुके हो, तो अब क्या आप करोगे? नया चैप्टर प्रैक्टिस करोगे और बाकी जो सात है उसे भूल जाओगे? नहीं, ऐसा नहीं करना है। और करना क्या है आप मुझसे पूछोगे, तो ये करना है कि दिन, वीक में सेवन डेज होते हैं, दो दिन चलिए मैं भूल जाती हूँ कि सैटरडे संडे आपको ट्यूशन जाना होगा, आपको अपनी कोचिंग करनी होगी, किसी को मूवी देखनी होगी, किसी को बिंज वॉच करना होगा। तो अब हम क्या करें? तो बाकी के जो पांच दिन हैं, मैं चाहती हूँ सपोज आपके जो चैप्टर्स हैं वो सेवन हैं, तो सेवन चैप्टर्स को आप फाइव डेज में डिवाइड कर दीजिए। तो मे बी एक चैप्टर पर डे और किसी किसी दिन दो चैप्टर। तो इन एक चैप्टर या दो चैप्टर को आप रोज प्रैक्टिस करोगे ओनली फॉर ट्वेंटी मिनट्स। यानी कि सपोज करिए कि आपके चैप्टर में, फर्स्ट चैप्टर में तीन एक्सरसाइजेज हैं, सेकेंड चैप्टर में दो एक्सरसाइजेज हैं, तो आप मंडे को जब first and second chapter practice करोगे तो आप दोनों की फर्स्ट फर्स्ट एक्सरसाइज में से दो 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 या तीन तीन क्वेश्चन को प्रैक्टिस करोगे। उसके बाद ट्यूसडे को जब आप नेक्स्ट वीक के मंडे पे आओगे तो आप सेकंड एक्सरसाइज ले लोगे दोनों चैप्टर्स की एंड अगेन आप सेकंड एक्सरसाइज को प्रैक्टिस करोगे। सिमिलरली ट्यूसडे को आप चैप्टर थ्री और फोर प्रैक्टिस करोगे, वेनसडे को फाइव एंड सिक्स प्रैक्टिस करोगे एंड मे बी थर्सडे को सिर्फ एट प्रैक्टिस करोगे एंड फ्राइडे को चैप्टर नाइन प्रैक्टिस करोगे। लेकिन सारे के सारे चैप्टर्स आप एवरी डे प्रैक्टिस करोगे along with your new chapter जो आपकी टीचर अभी क्लास में करंटली पढ़ा रही है। सो ये था एक छोटा सा ट्रिक ये जानने के लिए कि आप Maths को भूलना नहीं है, ठीक है, उसे बुक्स को बंद करके नहीं रख देना है कि नहीं अब तो मेरे पेपर ओवर, क्योंकि वो जो सात चैप्टर्स है वो भी फाइनल्स में आने वाले हैं, क्योंकि फाइनल्स में तो फुल syllabus आता है। So this is my trick for you for the relax period of examination which are right now over. और हम कल परसों कल परसों से प्रैक्टिस करने वाले हैं, हमें कल परसों से नहीं, आज से और अभी से ही प्रैक्टिस करना है। तो ऐसे ही मज़े मज़े में पढ़ने के लिए और बहुत सारी ट्रिक्स जानने के लिए let's learn, like, share and subscribe Maths hi Maths.